शबद गुरू करिए इस्तिकार साहता अखना जी वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की पते जेड़ा में नू विशा दिता गया है वो है बड़ा एहम क्योंके विशे दी एहमियत उदो बहुत जादा वाद जन्दी है जदो किसे विशे देस बंदत शब्द आम लुकाई तो लेके एक वड़े दारे नू अपने के रे देविच लेके ओंदे होना आम दारा की या मिसाल देता उरते जिस विशे दी मैं गालकर लगए आम दाइरा है कि साड़े कर आंदे विच भी छोटे शोटे स्टिकर लगे हुंदेने कि हार वेले सिमरन, दोख वेले, अरदास, सोख वेले, शुकराना सो अक्सर कितना किते इस शुकराना शवद बचपन तो लेके वडेरी उमर तक साड़ी मान सिकता दी चेतन या सुचेत सत्ता देनल जुड़िया जरूर होंदा है उन स्वाल थे पैदा होंदा है कि बड़ा ही एहम संकलब है बेशक एस शबदा सबान्द साड़ी मूल पाशा देनल नहीं है पाव के पंजाबी देनल ते जे मैं गल्त न हो माते मेरे ख्याल देनल साइब स्री गुरु गरंसाव तो लेके जिनने भी सेक्स रोत ने पाई सब पाई गुरुदास दिया वारां तक उनना चे शुक्र शबदी नहीं है यह बड़ी एहम गाल है कि अक्सर सब तो वद साड़ी जिन्दगी दे विच वर्तिया जानवाला शबद जे होवे किसे पंक्तित जो हो सकता मैं गल्ट भी होँआ दास देओ नहीं है गाँ दा कारण की है इस कारण दी शनाखत करनी बहुत जरूरी है क्योंकि सिख दी जिन्दगी जोदोसी शुक्राने दी गाल कर दे और खास करके जेड़ा उस शुक्राने देवड देपदर दे उपर जेड़े अर्थ ने उस साथी पावन गुर्बानी चपहे ने पर उस शबद मनफी है उदा एक कारण है कोज शबद जेड़िया मूलक पशावान दे विच जनम लेंदे ने उनना पशावान दे विच उनना दा दाइरा बड़ा सीमत हुनदा है शबदा दाइरा ते अर्थ न दाइरा बहुत विशाल कर ले जनदा है उनमे तो ने कोदा आरं देना है जे तुरे जनदे है सड़ा किसे नल मुड़ा बाज़ जावे तावी ऐसी एंगरेज जी दे शब्द सारी चो नो समेट लेगने है ते जे कोई बंदा अपने कार दे विचो किसे दी होई मौत दी खबर दे तावी सारी दे विचो समेट लेगने है इसे तरह दे नाल कोई जमीन तो पहन चुक कि फड़ा देवे ते तामी उसनों असी थैंक यू शबत दे के रिचले हुने है ते कोई साथी जान बचा देवे उसनों भी थैंक यू दे के रिचले हुने है वे अंग्रेजी दे विच एक शबत सीमत दाइरे वास्ते सिर्जीया हो सकता है पर उदा दाइरा विशाल है सिर्जीया सीमत दाइरे विशाल है पर साड़ी पंजाबी बोली ते गुर्म की लिपी दे विच एंज नहीं है इती हर जगा दे उपर हर कारज नाल सबन्द錢 किसे नूश्य करन करन यहां किसे गाल प्रती, सिद्ध, सहज, सबर यहां फिर एत्थों तक के अफसोस दी गाल कार लग गया भी साड़े शब्दां दाइरा बड़ा वक्खो वक्खर है सीमत नहीं है हुण असी गाल कर दें शुकर शब्दी क्योंकि साड़ा विशा है यह शुकर शब्द अरभिक लेंग्विस जो आया ते जदों इस दी वर्तों होई न इदी वर्तों केवल एत्थों तक सी किता नू किसे चीज दी प्राप्ती हो जावे ते उस प्राप्ती दे इवस दे विच जिड़ा टाड़ा दातार है जिड़ा दीन वाला है उननों तुसी शुकर को के परमातमा तेरा शुकर है तूसा नू ऐस दाद देनाल न वाज़े एक करते दा इत्थे आ गया मैं एदी वी ता नो दारं दोंगा उस तो बाद सूफी मत एस नू सबर और सिद्क दे नाल जोड के एदी परबाशा नू वड़ा करता है जित्थे उक पता की केंदा कींदा की नहीं जे परमातमा ने सुख दिता है ते शुकराना कीता जा सकता है ता दुख भी उस दी दित्ती दाद है सूफी मत दे विच एस दे जड़े अर्थ ने एथिक सीमत हो जान देने पर जदों तुसी सिखी दे वेश शबद दाएरे दी गाल कर देना दाएरे दी गाल शबद दी गाल नी क्योंकि शबद साड़ी पाशादा नहीं है किसे हूर पाशादे विच्चो आया है कि ओ किसे शबद दे विच जा शबद दे दे विच बन के रखे नी जा सकते जदों तो हड़ी क्यो ली दे विच कलगी तर पाशाद गुरु गोबन सिंग माराज अपने चार पुत्रा दे सीस पौंदे ने ते एक कवी बड़ी प्यारी गल लेख दा ए जंग असामी लड़ आया ए दे पुत्र शहीदी पागे ने शुकर दा सिजदा कर आया ए थे फिर ताड़े अर्थ बहुत उचेरे हो जन्दे ने ओ इने उचेरे हो जन्दे ने के हत्थों दे के पला मनावे किर्ट विर्ट करतरम दी हत्थों दे के पला मनावे बाक्की साड़ा जड़ा शुकराना है वो लेंड दे उपर टिकिया हुए है पर सिखी दे विच जड़ा शुकराना है एक किसे नो दे के भी शुकर करना है पर मातमा तेरा शुकर है मैं तेरियां दितियां दातां दे विच्चों किसे दी मदद करन दे काबल हो सके है सो सिख तरमने एस शबदे पामे के शहीद शबदे मांग एस हड़ा शबद नहीं सी पर जड़ी पर बाशा सिर जी है वो बहुत वक्री है वो बहुत वलक्रन है और बिन्हों लगदा है कि उस पर बाशा दे नाल जोड़के ए शबद अपनी मूलक पाशा दे नालों में साड़े लफजां दे उच्चा हो गया बहुत जादा उच्चा जेस तरह दे नाल शहीद शबद जेड़ा है वो जो दो सिख परंपरावां दे विच जोड़ा है ते ओधी परवाशा बहुत उच्ची हो जादी है जिस मख़ब ने एस शबद नो इजाद कीता शहीद नो अरैबिक दे विच इसलाम ने उनना दे को इधी परवाशा इनी वड़ीने सी ओटा जेकिते ता नो जिंगे ओह दा जिकर पढ़न दा मौका मिले पंजाबी दा सुरोती हीर वारसी पढ़ लिए ता उस मैदाने जंग दे विच उमेद बिन कुमया नाम दा एक जर्रैल इसलाम तर मदे बानी सल अलाहु वाले वसलम महमाड साब पर तल्वार दा वार करड़ है महमाड साब जमीन दे डिख दे ने क्योंकि तल्वार दा वार लगगज़ दान्द तोटे जान्द है धुट जड़ा इसलाम दा स्कॉलिस्टिक अप्रोच वाला वरग एना जड़ा अकैडमी को प्रोच रखनाला वर्ग है ज़ा फिर जड़ा उन्दा स्कॉलर है उन्ना नो यह ज़ा लगदा है कि नहीं ओता खुदा दे मेसंजर ने पेगंबर ने ते उन्ना दे दांदनो टुट्टिया केना उन्ना दे हानदा शबद नी लगदा फिर उपता की केनदा है उपता वारस हीर चे लेख़दा है दिती जहर तकदीरने हसंताई सीस शाह हुसें दा कटदी है वारस नभी दा दंद शहीद होया तकदीरना किसे तो हटदी है जहादत शबद नु इजाद कर देने शबद शबद नु जनम देने पर शबद दी पर वाशा बड़ी चोटे पदरते लेया हुते पर जद तसी गूरू तेग भादर साथ दी शबद वेख़दे ओ जानता हर शहादत दे विच जान दी है जान दी है शहादत दे दारे दे विच जो शहीद है ते ओस फलस्फे दे विच भी एक ऐसी सक्षियत होनी जिसनों शहीदान दा सर्ताज किया जड़ा इदी अपने आप चे बड़ी एहमियत है मैं एक गल्त हनों एस करके समझाई है जान तो हड़ा संजी कीती है तो इससारे मेरे तो ज़्यादा तरवीर वड़े ने एस करके संजी कीती है कि कई शबद ऐसे हुं देने जेड़े साड़ी मां बोली देना सबांद नहीं रख़दे पर उन्ना दे जड़े अर्थ ने उस साड़े विर्से दे विच उन्ना अर्थां तो बहुत बड़े हुं देने जेड़ी बोली दे विच उन्ना शबदा दा जन्म होया एस करके असी शुकर शबदनों होन खोलन दा जतन करिये मैं जड़ तारीख इसलाम पढ़ता उन्ना एक जगात दिपने बड़ी प्यारी वर्तों जड़ी है आऊ दा जिकर मिलता है शायद अकबर नजीबाबादी दी लिखी होई तारीख इसलाम उर्थू दे विच उन्ना प्यारा जिकर मिलता है उत्वता उन्वेदा एक रूप समय दे विचे हूंदा है और रूप पता कि यह कि इसलाम तरम दे बानी हजरत महमा साब अपने दो तरे हजरत हुसायन दे नाल जिसनों बात दे विचे कर बला दी जंग दे विचे शहीद कर देता गया और दे नाल सुवेरे नमाजे फजर अदा करके आ रहे ने नमाज अदा करके तुरे आ रहे ने ते रश्ते दे विचे हुसायन एक काल पोच़दा है के इनदा नाना जान असी किन्हें जंगें असी ते फजर दी नमाज दे आवी गए ते कोजो लोग अजेवी सुत्ते पहे ने मुहम्मद साम बिलकु चुपने कोई जवाब ने दे थोड़ा हो रग्या आके फिर उ सोचता है कि मेरी गालदा जवाब क्यों नी प्रतीकर्म क्यों नी कोई क्रिया क्यों नी उफिर उही स्वाल करता है नाना जान असी नमाज पढ़के आवी के फजर दी अप अगे लोग अजेवी सुत्ते पहे ने और फिर चुपने जदो तीसरी वार हुसैन ये सुआल करदा है ते मुहम्मद साब पता की किंदे ने किंदे शुकरानना कर खुदादा कि उसने सानू नमाज फजर दे वास्ते उठन दी बक्षिश कीती पर जेड़ी उनने बक्षिश कीती सी ओख खत्म होगी है जेड़ी असी पहली नमाज पढ़के आए सी ओव नमाज कजा हो चुकी है उसनमाई दी मौत हो चुकी है साड़े नालू ओ लोग बहुत चंगे ने जेड़े सुते पहे ने कम से कम साड़े वंगू खुदादा नाम लेके अंकार्त नहीं कर रहे है तेरी ओ नमाज जेड़ी है कजा हो चुकी है चल दुबारा मस्चद दे विच चलिए ते दुबारा नमाज पढ़ किया ये और मेरी एक गल याद रखी के जेकर खुदा दी बंदगी करके अंकार ने जनम लाय लया ते समझ लो के तुसी खुदा दे शुकराने तो वन जेओ अंकार जेड़ होमे दा पाव जेड़ वो मान दे विच नहीं होना चाहिए उस तो अग्ये जाके सूफी मत एसनू सिदक ते सबर दे लफजान दे विच खोल दा मैं गल शुकर शबदे तक सीमती रखनी है सूफी मत ने एस शबदनू सिदक दे दायरे दे विच ते सहज दे दायरे इच खोल लिया ते मक्का के इंदा के राविया बसरी तू बिर्द वस्था दे विच ते मैं सोचया के तू जियारत करन दे वास्ते आ रही है मैं ही तेरे कोल चला जाओ ते राविया दा जवाब बड़ा एहम से केंदी मैं मक्के दे वास्ते नहीं आई मैं मक्की दे वास्ते आई है मक्का हूं दा जगा मकी उदे अंदर वस्था वाला के मैं इमारत दी जारत करन दे वास्ते नहीं आई मैं ता ओस दी जारत दे वास दे आई हैं, जिन्हों क्या जा रहा है कि ए थे वास दाया सो ओस ने शिकायत ते शुकर, इना शब्दनों डिफरेंशियेट कीता है सूफी माड दे विचे, और मिनूं सूफी माड दे थे हास दे विचे शिकायद दे नाल शुकर नू जोड़के उपहली उदार लपी है क्योंकि जदो वीर जी ने मिनू सब्जेक्ट देता थे सब तो पहला था मैं गुरबाणी नाल सब बंदत जड़े सरोथ सी ओफोले ता मिनू कोई एवेदा परमार नहीं लबा जी दे वेचे शुकर शबद एस शबद रूप चाया हुए एदिया व्याख्या बहुत सारी आई याने जिननाद मैं पहला में जिकर कीता है कि ओ तेसी रोज जबजी साब दे विचे पढ़ दे है केतियां दूख पूख सदमार एपी दात तेरी दातार सो एई सुरूप दे विच एदिया व्याख्या माते बहुत पढ़ दे पर शुकर शबद नूख एनू सिखना बहुत जरूरी है बैठी है अपने बंदगी दे स्थान दे उपर एक नौजवान आया ते सिर दे उपर काली पट्टी बननी होई है बड़ा चर बैटी उसनों ताक दी रही ते उसनों पोच दी है कि तू सिर दे उपर पट्टी क्यों बननी है केंदा पता नहीं राबदा की माड़ा कारदिता सिर पीड होई जल दी है केंदी तेरी उमर किनी होगी है केंदा मेरी उमर ती साल होगी है के इन्दी पहली वरी सिर्पीड होई है के इन्दा हाँ इन्नी सिर्दर्दा पहली वरी होई है ते राबिया पता की के इन्दी लान ते रहते ती साल ते इन्नों सिर्पीड होई नी ते तू एक दिन भी शुकर दी पट्टी सेर ते नी बननी के रबा मैं तेरा शुकर कर दे ते एक दिन सेर पीड होई ते शिकायत दी पट्टी बनने के रबनू अलाम में देन लगे उसने शुकर ते शिकायत नू खोल देता साथे सामने और ए साथी जिंदगी दे विचे बड़ी एहम गल है कि थोड़ा जावी कश्टा आजावे थोड़ा जावी दोखा आजावे असी रबनू अलाम मां जा शिकायत ओ कर दे पर ओते ओ पहला जड़ा सोख पो गया हुंदा है ओधे शुकराने दी गालसी कदी नी कर दे सो राबिया ने थोड़े शब्दां दे जा बड़ी वड़ी काल खोल देती कि इंदी तीस साल उमर होगी है ते जिनना चरते इनू सेरपीड नहीं हुई उनना चरक दी शुकराना दे कीता नी एक दिन सेरपीड होई ते शुकराना पोले के शुकायत वाले पास से तो रुप्या उस तो अग्गे फिर वह इनू हूर खोल दी है उदे कोल उस ते तिन बड़े चंगे इसलाम दी वदिया विचार करन वाले सूफी फकीर बैठे ने एक खसन बसरी और एकदा नाम है कमाल अल दिनार और एकदा नाम है शफीक इतन बैठे ने वो तिनना नो एक स्वाल कर दिये उस स्वाल बड़ा एहम है उस स्वाल पता की कर दिये के इन्दी सिदक की हुंदा है उन जनाचर तक तुसी सिदक ते सबर नो ने शम दोगे न उननाचर तक तुसी शुकर नो डुफाइन नी कर सकोगे जेस नो असी आपने सुरुतां दे विच खोलना हुवे न ते पाईसा पाई गुर्दास एक बड़ी प्यारी उदार देने कि दे मुर्दा होई मुरीद ना गल्ली होणा साबर सिदक शहीद परम पाऊ खोवणा जड़ा साबर ते सिदक, सबर ते सिदक जिननाचर सबरते सिदक जिन्दगी दे विच नहीं है गा शुकराने वाले पासे वधिया इन जा सकथा क्योंकि जिस सबर नहीं है ते असंतोश है जिस सिद्क नहीं है ता मान दे विच संतुष्टी नहीं है ते जिना चरे दो चीजा नहीं है उना चरे शुकराना दे बंदा करदा ही नहीं है और किता जाब नहीं सकता जिनाचिर असी दित्या हैं दाता तो सुन्तुश्टी नहीं है शुकराना का दा फिर लफजा जिता हो सकता के बोल के कह दीए कि जित्रा स्टिकर लाए हूं दे हर कारदे वे चे वाई गुरू तेरा स्टिकर रता लाए जा सकते ने पर अजल देविचे शिकराना की ए इन नो समझना बहुत जरूरी है सो हजरत राबिया एक स्वाल कर दिये किंदी सिद्ध की है पहला जवाब उस्ता हसन बसरी दिन्दे हसन बसरी केंदा है कि सिद्ध है कि पर्मातमा दि दिदती साटनों महसूस ना करना किंदी गालता तेरी ठीक है पर एदे विच अंकार चलक दा कि परमातमा साटल लोंदा दे तू परदाश करना दे समरता राक दा परमातमा दे साटल में कौन परदाश कर सकता किंदी एदे विच ता अंकार चलक दा दूसरे नो पोछ दिया केंदी तूंदा से सिद्ध किया केंदा के परमातमा तुहानू कष्ट देवे ते तुसी हस के चोली देवे चपालो केंदी एवी ने तीसरे नो पोछ दिया केंदी के सिद्ध किया वो कीने है कि प्रमात्मा दे दिते दर्ददा शुकराना करना के इन्धी ऐ भी नहीं है वो गुफरतिने स्वाल कर दे तू दास्फिर की है के इन्धी मेरा जवाब है कि जिए सिद्क आ गया उत्षे पीर्दा नामी नहीं है उत्षे दे शबद ही खत्म हो गे जिते सिद्ग ते सबर आगया ना उते दिन ना शब्दानी जगा ही कोई नहीं है उते ते को चुप है उते ते को अनन्द है उते ते को समाद है ऐस तरह ऐस शब्दनो सूफी मतने जिड़ा शब्द इसलाम चो शुरू होया सी सूफी मतने ऐसनो काफी हाथ तक कोल दिता है फिर इसनो अग्गे हो रो एक वधिया रूप दे विचे खोलिया शेक इबराहीम अदन ने ते रफीक बस्री दी एक वारता लाब मिल दी असा नो सूफी कताबा दे विच वो दे विचे इसनो बड़ा प्यारा खोलिया गया रफीक शेक इबराहीम अदन एक स्वाल करदा है कि इन्दा जिंदगी के में गुजर रही है के में बसर हो रही जिंदगी ते ओ इसना जवाब दिन्दा है कि इन्दा सबर दे विचे ते सिद्क देविच सबर देविच ते शुकर देविच खास पया किन्दा बस इते गालम होगी सबर ते शुकर ते गालम होगी किन्दा हाँ इतो वड़ाता कुछ होई नहीं सकता किन्दा इता बहुत छोटा है इता मेरी गली दे कुटे भी कर देने रोटी ना मिले ते सबर ते पादे हो ते शुकर पूछ आलो ते फिर देने कि इन्दा बस एत्थी की जिन्दगी टिका ली हो एत्था कुटे भी कर देने मैं ते नो पुछ आए कि जिन्दगी के में गुजर रही है तू किया है कि सबर ते शुकर दे विच ते ते सबर ते शुकर तख ता किह circuits कुटे को लूँ बहुत है रुटी पादे हो ते शुकर है ना पाँ ते सबर है कि एंदा जे मेरी ये व्याख्या छोटी है ते फिर दुसी दस्वों तोाढ़ी के वे लंग दिए कि ना मिले ते शुकर कि ंधा मेरी ये वह उन एधे चे ग्ला आगी है ना मिले ताम ही शुकरा आए ते मिले जाविए ते हत्थों दे के पला मनाभे फिर एत्फों साड़ी विचार का रड़ा रम बहुंदा है सिक्खी दे विचि जदोसी उन सिखी दे विचे शुकर दी व्याख्या वेखनी है तिस सानू ओस व्याख्या दा हुन अराम बित्थो करना पवेगा किर्थ विर्थ कर तरम दी हत्थों दे के पलाम नावे पर हत्थों जो देने उदा पेला अदा आरे है कि उत्तरम दी किर्ट दे विच्छो होवे इसे करके पाईसब पाई गुर्दास के इनने के खाउं तिसकोल कुमाया गुर्म खरिदे गरीबी आवे इत्थे गरीबी दा अर्थ निये के तो हड़कोल पैसा ही न होवे इत्थे गरीबी दा अर्थ है निर्मानता, दीनता के बहुत कोशोन दे बावजूद भी किते अपने आपनों दाता ना समझो लग जाओ इह ना समझो के मैं दाता है क्योंकि कितना किते असी सारे है था पिखारी, हम पीखक पिखारी तेरे तू निजपत है दाता पर एदे विच ना एक सूखम जया पड़ता है जी दे विच मनुख दे मन दे विच अंकार दा पाव आजरूर जादा है जदो ओदे को लोग कोई दात हुंदी है ते ओ दात दीन दी समरत्था भी होवे ना अंकार आजरूर जादा है एक उदरतन है सुबाव कै और एही जड़ा अंकार दा जड़ा पाव है ना एही उस अवस्था दे विच मनुख नू नहीं पहुंचन दिन दा जित्थे जाके पाई साप पाई गुरदास की दिने के हों तिस कोल कुमाया पार दर बेनू खाथ ना लावे यह बड़ी ऐहम गल्या है कि जे कर किसे को लेा ते किसे नू दे दिता तब फाइधा जे बंदा आपने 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 सोचन लगए के फाइधा एए के मैं दाटा बन गया पार इस थे तो है ही नहीं जितों को ले ओवड़ा दाटा मैं वड़ा पिखारी मैं अगे देता हूँ थोड़ा छोटा पिखारी है अगे देता हूँ थोड़ा चोटा पिखारी है ता दोवे ही पिखारी मैं तो नो महाराजार अरण जी सिंग दे राई दे एक छोटी जी गाल दासता है शेरे पंजाब दे विच पहुंच दिया, ओ जिड़ा अरदास का अरणवाला सेख या, ओ थोड़ा जा वक्त तो लेट हो जानदा है, महाराजा दरबार दे विच आ चुका है, गुरु गरंसा महाराई दे विच, जित्थे अरदास होनी सी, अजे ओ रदासिया सेख, महाराजा रणजी सिंग नो ते नहीं मिलदा, पर रणजी सिंग दा एक दरबारी सिख पता की केंदा है, केंदा है, ते नो पता नहीं, तू की दे दरबार दे विच आया, ये शेरे पंजाब महाराजा रणजी सिंग दा दरबार है, ते महाराजा साथ ता पहला आके खड़े ने, ते तू अरदास यहून दे बावजुद लेट आ रहे हैं, उनने तो कोई प्रतिकर्म ने कीता, कोई टिपनी ने कीती, तर चला गया, पर शेरे पंजाब था बड़ा खोश हो के मिलिया, स्तकार कीता, आदर कीता, उनने अर्दास कीती, जदो उन अर्दास कर रहे सी न, ते शेरे पंजाब उस अर्दास मापत होई, रणजी सिंग ने उननो फते बलाई थे, अखीर दे विचे, अपने एक सिख नो आवाज मार के केंदा है, केंदा है के मेरा कोडा ले आके, अर्दासी सिंग नो उस्तियां वागां फडा देओ, ते जिनने अलाके दे विच वी इस कोड़े नो फेर द दी क्योंके मेनो एंज लगदा के दी आर्थक हालत चंगी नहीं, ते अर्दासी सिंग पता के केंदा, केंदा रणजीत से हैं, अजे कोज पाली ता हुए अर्दास कीती नो, ते तु पूल गया, मैं अर्दास तेरे अगए कीती है के गुरू दे अगए, वो केंदा मैं आज मनो लोड़ होगी ते मैं गुरू रामदास को आप पे मंगलूंगा, मैं तेरे कोल क्यों मंगा, सो किते ना किते गुरू दे नाल जेडा मनुक दे हिर दे अंदर शुकर दा पर बाब जनम लई दा है, वो एत्थों चलके दा है, नहीं ते साच जाने हो, ओधी जग या तो हड़ी है, पर जो असी गुर्मत वचारता अरा दे दारे दे विचे इस शबद नो खोल दे हैं, तो साड़कुल बहुत सारे थास दे विचे, ऐसे परमान पहे ने, जिते जाके सानो एंज लगदा है, कि व्याक्या बहुत वड़ी होगी है, शबद पिछे रह गया, तो उन्हा व्याक्या वाँ दे विचे, एक व्याक्या ये है, कि दूसरे पाच्छा, गुरु अंगदेव साब, जोती जो समाजान दे ने, तीसरे पाच्छा नो गुर्ता गदी दे बक्षिश करके, लोकां दे विच, एक कन्सो, कन्ना दे विच पैन वाली अवाज फैल ज तो कीता है, पियो बड़ी जुर्ग उमर्दा है, जेसनो सारी गुर्नानक साब दी गुर्ता गदी दी जो बेवारी सौंप देती गई, एक गल लोका दे चाहाम हो जांदी है, ते जदो एक गल आम हों दी है ना, ता ओस वेले एक चल दी चल दी गल बाद, पाकस्तान दे व शूर्ग फकीर होए ने, ओ अपने हुजरे दे विच हुजरा अरेबिक लेंग्रिज दा शवद है, इस दा मतलब हुंदा कोठा, ओ कबराजी दे चा बंदगी कीती जन दी है, सो महम्मद मकीम साब उस कोठे च बड़ा चर उससे जगाते बंदगी करते रहे ते उस नगर द नामी हुजरा शाह मकीमी पहा गया है, सो जदो ओ अपने हुजरे दे विचे बैठे ने, उनना दे चार होर फकीर दोस्ता आजा देने, जिननना दे विचे एक ख्वाज़ा बिहारी है, एक महताब शहबाज हसन है, इस दो तिन फकीर हो रहा आ जा देने, आपस दे चर्चा पता की हो रही है चर्चा ये हो रही है कि पता लगा है कि सिखा दा जेडा होन गुरू अना वो बड़ा बजुर्ग है बड़ी बुर्द वस्था दे विचे है ते ओदे कुल केड़ी ऐसी गोण जा केड़ी ऐसी कुवत या ताकत जीदे करके दुज्जे गुरू ने बख्षिश कार देती पि एननी बिर्द वस्था दे विचे गुर्टा गदी दा मिल जाना अपने आप चोसर में एक बड़ा बड़ा चमबा सी होनो सोच देने कें देने कि एदा जवाब एथे वैं के साड़ी अपनी चर्चा चोनी लब्या जा सकता एदा जवाब ता उही दे सकता जड़ा गुर्टा गदी दा वारस बड़े है एचारे फकीर आपस दे विच्छ सला कर देने ते आज आन देने गोईंदवाल साब हुन गोईंदवाल साब आके समस्या एए है के मनोख जिस महाल दे विच्छो आया होए न उसने अपने मुर्शद दा मसनद भी उससे तरह दा तसवर कीता हुंदा के जिस तरह मुकीम साब अपने हुजरे दे विच्छ गदी लगा के बैठ दे सी आले दौाले बस्तर विशे हुंदे सी गुरू केड़ा ते सेक इशारा करदा कि इंदा हो लंगर देवे चेड़े पंड़े माज रहे ने उन पैरा है थे उजमीन ही निकल गी पी एक एमें हो सगदा पी गुर्णानक दी गदीदा वारस थे गदीदा वारस या गदीदी गुर्याई मिलन तो बाद पांडे माज रहा बरतन साफ कर रहा कोल जाके बैठ गे हाथ जोड़के बेंती भी कर देती पाच्छा तो हाडे नाल कोश मुद्यां दे उपर चर्चा करना चाओने पाच्छा के इन दे बैठो चर्चा दी शुरुआत होई अक्सर जेके तुसी प्रातन सुरुटा नो खास करके जिड़े सूफी मातनल सबंदत ने उनना सुरुटा ने चर्चा रमज़ा ने विचे बहुत कुछ समझा देता है जंदा एक रमज़ दी गाल होंदी है मैं तोने एक जगयासू एक मरीद राबिया बसरी दे को लूंदा है कि इंदा मिननो उपदेश दे ते उपदा की कर दी है थोड़ी जी मौम एक सुई ते एक वाल फड़ा दिन दी उनो बड़ा हरान कि एननी दूरों बक्षिश लैडवास ते आया ते मिननो दिता की एक मौम दा टुकड़ा मौम बती दा सड़या होया टुकड़ा एक सुई ते एक वाल उनो कहिंदा मिननो समझ नहीं लगगी मैं ते बक्षिश लैडवास ते आया सी तुसी दिता कीया समझा आता देओ कहिंदी ते नो एह समझा है कि जिद्दन आपने आपने मौम वाल में गहना ते ओस दिन ते नो लोका नो सुई वांग जोड़न दी जा जा जावेगी ते जिद्दन तु सुई वांग जोड़ना सिख लयाना उद्दन जड़ी तेरी सुर्त्या वाल वांग बरीग हो जाले है केंदी मैं दे तेनों ये समझोना जाया से सो ए जिडे सूफी मद्दे सुरूत ने उनना दे विचे रमजान दे विचे बहुत गाला समझाई जाती है सो ए ते भी हुड़ो रमज दे विचे गाला कर देने ए जिडे फकीर ने ए गुरू अमरदास पाच्छा ने बड़ी रमज दे विचे गाला कर देने ते सूब पता की कर देने केंदे पाच्छा तहां नों एक गाल दसी है के जदों मक्छन काड लिए ने बाद दे विचे लसी ने रिडिकी दी ते जदों गुड़ी दा असल व्या हो जावे न ते फिर उसनों गुड़ीया पटोल्या दे लालनी खेड़ना चाहिए यह स्वाल है बड़ा एहम स्वाल है एस स्वाल दा पावे सी के मक्छन जदो ता नों गुर्याई दा तात मिल गया है ते होन लसी रिडिकनी पाव के होन पांडे मां जन दा की फैदा के जो ता नों मिलना सी एतो वा दीवड़ी आई ता मिली नी सागदी किसनों दुनिया दे विच गुर्णान के दी गदी दे वारस होना ते होन तुसी एक कुछ क्यों कर रहे हो ते जदो तुसी ओन एस साचमुछी ओस रुहानी अनांदे विच व्याये गए हो व्याये के अनदा पाप प्रनाये जना प्रमातमा जना मलाप हो जना ते ओ फिर पांडे मां जने ता गुड़ीया पटोलेया दी खेड़े पाच्छा ने बठाया बड़े वज़त दे विच बड़े विसमात दे विच इस्ता जवाब देता के इंते पीर जी मन लो मेरे वरगा दीन गरीब दरीदरी पकारी रोज रेत शान दा हो वे रोज रेत शाने ते कोई अमीर मेरी ग्रीबी नो तक के मेरे तर्स करे ते उस रेत दे वेचे के हीरा सोट देवे रेत शान देआं शान देआं मेनू हीरा लब पवे ते मेरा फर्ज बनदा है के जे रेत शानन दे नाल मेरी हीरा लब बन दे करके गरीबी कटी गई है ते मैं रेत शाननदा कामना छड़ा क्योंकि एदे विच्चो सब कुछ मिले आते एही मेरा शुकराना होगा जेड़ी गुर्ता गद्धी मिली है उस सेवा दे विच्चो मिली है ते उस सेवा दे नाल जुड़के रणा ही मेरा शुकर दा सिज़ता है वो मेरा शुकराना है होण असी वेखी है कि एदे अर्थ जेड़े ने वो किड़े बड़े बन जान देने किन्ने एहम बन जान देने कि गुर्ता गद्धी मिलन तो बाद वी मनुक या गुरू सहबान असी मनुक ना कही है गुरु साव वरगी सक्षियत उनना दा जेड़ा हिरदा है उदे विच सेवा दी पावना इननी प्रबल होनी कि उनना एसनों ही शकराने दे रूप दे विच लेना कि ए शुकर है कि परमात्मा ने ए सेवा जेड़ा जेड़ी है वो बक्षिश कीती है अगली गाल जेड़ो आजन दी है हत्थों दे के पलामन उन दी दरसल ए वस्था उनना चिर तक नहीं आ सक दी जिनना चिर तक सिद्क ना हो और सिद्क दे विच सब तो एहम गाल होन दी है कि परमात्मा वल्लो दिते जारे कश्टनू मैसूस ते की करना च्छड़ी जिना बलके ओस नू एस रूप दे विच लड़ा के दुख दारू सोक रोग प्या एस रूप दे विच लड़ा हुण जेकरसी तहास नू विखी है खास करके अठारवी सदी दे तहास ता जैसी एक परमान येस सिद्ख दे विच ले खड़ा हुए जित्वो शुकराने दे अरदास हो रही है ता ये स्ञल दे ना ले एदे तो प्यानक एदे तो स्ंताप परी एदे तो दर्द परी तारीख दे विच केड़ी कटना हो सक दी है के जड़ो साड़िया मतामानू जो दो साड़ियां बच्चियां नो मीर मनू दी जेल दे विच गैद कीता गया हुण ए पहली वार है जो दो मीर मनू ने उन्ना बीबियां नो गृफ़तार करन दे हुकम जारी कीते ने जेड़ियां बीबियां सिद्धे तो औरते तरम जो दिचे हिसा नहीं ले रही है गुना की है गुना एह है कि मीर मनू एक वार अपने काजी अब्दुलहक नो सवाल करता है ओ कहिनदा है कि जेड़ियां पिंड़ियां दे विच लड़दे ने उन्ना नो राशन कौन दे के हो दा है ओस कहिए दा है कि जेडियां पिंडान दे विच सिख भीबियां ने ओ जो दो अपने पर्वार्दे वास्ते पीसन पीस दियां ने तुर्व थोड़ा जा हिस्सा अपने लड़दे प्राववां वास्ते भी रख ली दियां ते गाहे बखाए ओ आके ले जाते ने वो केंदा फिर एस प्लाइल लाइन दा लाक तोड़ना पवेगा उसने फरमान जारी किता बच्चिया नो गर्फ़तार किता गया औरता नो गर्फ़तार किता गया बजर्गा नो गर्फ़तार किता गया ते लहौर दी जेल दे विच्छ लेंदा गया ते ना लिए उसने अपने काजी अब्दलहक नू ते वजीर अमीन खान नू ना लिए फरमान जारी कर देता कि इनना दे विच्छों जेडी वी अपने अकीदे नू छटके दीनने इसलाम दे विचा जावे उसनू हरम दे विच बेगम बना के पुचा देता जावे एक दिन बीद या दो दिन बीद या किसे एकने वे दीन ने इसलाम प्रवान ना कीता stand जावे इन और कुलो सखत मेनच करवाई जावे सवा मन, सवा मन कच्चा पा वी किलो वी किलो काण के पीसन दे वास ते रोज दिती जानती के स्वेर तो लेके शाम मां तक चक्की पीसनी है ओदे दौरान सारी द्याडी पीन दे वासते अद्धा प्याला पाणी दाते अद्धी रोटी खान दे वासते दिते जाने है पर नसीब ओभी नहीं क्योंकि बच्चे नाज छोटे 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 ने विलक देने, गर्मी है, पुक है मावा आप ता पुक बरदाश कर लें दियाने वो रोटी बच्चे नो दे लें दियाने आप पुक ही है हून तुसी विक्खो एक किना वड़ा सिद्ग है और एस सिद्ग दे विच्चो शुकर के में पैदा हो रहा हूने विक्खो ये सिद्ग दे विच्चो शुकर के में पैदा हो रहा मीर मनु काजी अब्दुलहक नो केंदा है केंदा के इन्ना दा नित करम की है रोज करदिया की ने केंदा स्वेरे मिल जुड़ बैठ दियाने अक्खा बंद करके अपने खुदा दी कलाम पढ़ दियाने ओ की पढ़ दियाने सानू ते पता ने पर सानू एक गल्दी रोज सुन सुन के समझ आगी है केंदियाने के अकाल पुर्ख तेरा शुकर है के चार पैर रायन तेरे पाने चबतीत होई ते चार पैर दिन मी तेरे पाने चबतीत होई केंदा रात नू केंदा रात नू सारा दिन चक्की पीस दियाने पुखियाने प्यासियाने बच्चे विलक देने पुख देना ते रात नू फिर आपने खुदा दी कलाम पढ़ के ही गलके इंदियाने कि परमात्मा तेरा शुकर है चार पैर दिन सोखदा बतीत होया वे को इस सिद्धता पैरा बीट रहा है सारा दिन इन्नी मेनत इन्नी मुशक्कत गर्मी इन्नी सक्ती विलक दे बच्चे ते केड़ा परमात्मा तेरा शुकर है अनांधी बड़ा आ रहा पत्थर मारके गर्ब गरा दिते जाना बच्चिया नो लटाया गया पेड़ दे उपर पत्थर मारे गए गर्ब गरा दिते गए अरदास फिर ऊही है अनांधी इन्ना दी उस शुकर दे सिद्धे दे विच कोई तब दीली नी आई इनना दी सिद्क दिली उसे तरह है केंदा बिलकुल उसे तरह केंदा फिर जेडे बच्चे जिउंदे ने उनना देवी टुकडे करकरके इनना दीया चोलिया जपा दे जान नखास चौक दे विच बीबी अनु काड़ के ले अंदा जन्द है बच्चे गोधांदे विच्चो घोल है जन्दे ने उनना बच्चे थे जोटे-छोटे लक्डी दीपर राक के टुकडे की यते जन्दे ने उनना टुकड़ा नो कठया करके मावा दी गोधा दे विच पा देता जन्द है जोलियाँ खून देना लाल ने इक कवी ने बड़ी प्यारी का लिखी है कि अन्दा एक जलाद एक मादी गोढ़ दे विच्चो बच्चे नू लाततो फड़दा है ते हवा दे विच्चो शालदा है थले निज्जा करदा है बच्चा निज्जे दे विच जेस तरह परोया जांदा है जिस तरह तागे दे विच मोती प्रया जांदा है कि इंदा एक चीक निकल दी है बच्चे दे प्राण पखेरो ओड़े जांदे ने कि इंदा मैं माँ वाल लटा करे आसी ते मैंनो एंज लगा कि माँ अपने पुत्तर दी आत्मां ने एक स्वाल कल रही हुए खून ना लटपत सूली टंगे पुत्तर नो पुछ दी फिरे एक माई पुत्तर जी सूली उत्ते ने इंद के में आई बेटा तू तू ते पुखास तू तू ते मेरी गोद दे विच ने इसी सौंग रहा ते हुण तू एस नेज़े दिपर सौंग गया है ते किन दा फिर जदो मैं उस मादी चड़दी कला विखी ने नेतरा दे विच ते मिनू मसूस होया के बच्चे दी आत्मा दा शायद सुनेहा है के सुत्यानू सानूना जगाईनी अम्मीय हस के शहिदियसा पाई चोलियां खून दे लाल ने जमीन दे पर खूनदा गलीच्चा विश्या होया है बच्चे दे टुकडे चोलियां दे विच्चने ते अरदास रात को फिर हो ही है के हे अकाल पुरक वाई गरू तेरा शुक्रादना कर दिया हां के चार पैर दिन तेरे पाड़े अंदर सुखदा बतीत हुए है ते रेन सुखदी बतीत हुए नानक नाम चड़दी कला तेरे पाड़े सरबाता पला सो ए जिड़ा शुकर है ये सिदिक दे विच्चो पैदा हो रहे है ते सिद्ख दे वास्त, ए तह सिद्ख दी बहुत बड़ी दहारनें असी जिन्दगी च्छोटे-छोटे समझावते कर लाईं नहीं दे उपर बहुत चोटे-छोटे जिडे केवल ते केवल पदाअर्थवादी हों दे या materialism ना जुड़े हुंदे है माफ करना तुसी भी बहुत सारे गुर्दवरा दे पर बंद कोगे न के विरी ते पर चार के नों ही क्या जानदा जी माया इनी देदां के ऐस मुद्दे उपर ना बोले हो शिराब दे ना बोले हो परदान साव शाक देने उन्दा के विरी रादा सामिया दे बारे ना बोले हो जी सेक्टरी साव दे कार वाली रादा सामी डे रे जान दी है माँ पिछे जाए जी तुसी ना लेक्चर दे विच्छे के गुरू जी दी गाल की तीसी को नेमोने दी जी साड़िया बच्चिया ना वो गुरू जी नो मान दियाने गुरू जी पता नहीं केड़े ने को निमोने जी जी तसी नहीं गुरू जी कह के किसे को निमोने दी काल ना करे हो और पर चारक वर कि किते ने किते इनना गल्लाते समझा उतावादी हो जानदा और एक ट्रैस्डी है कि असी शुकर देव इच नहीं रहएगे सबर देवेच नहीं रहेए साइज देवेच नहीं रहे असी समझ उतावादी हो जलने चोटी है चोटी हैं कलना दिपर तहनों याद हुएगा दरबार साथ देवेच किसे वेले रागी मुणशा सिंग जी कीर्टन करया कर दे सी महाराजारण जी सिंग दे समय बड़ा प्यारा कीर्टन कर दे सी पर कीर्टन पे टानी सी लें दे संगत दे को लो जिन्नी के उननों लोड हुंदी सी रोटी जोगी ओने के उननने ले लेने बाकी कोई लालच नी सी, बड़े दर्वेश सबादे सी, बड़े वधिया सबादे एक अलरन जी सिंग ते कोई पहुंच गी पी जड़े दरवार साब दे, रागी सिंग ने, पाई मुनशा सिंग जी उँ ऐस तरह दी मान सकता वाले ने, पी इनने शुकर दे विच, इनने साइस दे विच, इनने सिद्क दे विच जीमन बतीत कर दे ने ते रनजी सिंग एक दन केंदा है केंदा है के इनना उनुता जरूर कुछ तोफे दे के आउने रनजी सिंग ने अपना लाम लश कर लेया ते तोफे लेके चल पया ते जदो पाई मुणशा सिंग नो किसे ने दस्या के शेरे पंजाब आप तोफे लेके आ रहेया उनने दर्वाजा बंद कर लेया ओन शेरे पंजाब बाहर पंजाब दा बादशा शेरे पंजाब बाहर ते कीरतनिया सेंग अंदर ते दर्वाजा बंद ते शेरे पंजाब कह रहे है कहिंदा खाल सा जी दर्वाजा कोलो कहिंदे नहीं खोलना कहिंदा खोलो ते सही मैंनों पता लगा तुसी दृद्धरता द जिस दर्ते की इर्तिन करद लोड होएगी उत्थों मंगाँगा एस सिद्ध क्या है और एस सिद्ध दे ना लो तुसी शुकर ना लो तोड के नहीं वेख सकते क्योंकि जे एस सिद्ध है फेरी पाई मुणशा सिंग एगाल कहीं देने न के मेरे कोल खान दे वास्ते जो भी र अन् merely आपचा ना आ पायदा वी नी सकता जैकर सहे जिदी निया जिन्द की दे वीच सिद्द पैदा नी हो सकता सो इनना सारेयां गला नू आपस देवीच जोड के वेखन दी लोड है जोसी जोड के ने विखने जोसी तोड के वेखने थे हैं फिर कितेना किते जेडी मैं अराम बदे विचे गाल कीती सी, के शबद मूर रूप दे विचे साड़ी पाशादे नहीं हुंदे, असी उन्हा शबदा नू लबदे, जिस तरह मैं मैं भी का लबदा रहा, पियर पाई सापाई गुरदास दिया, वारा वेखा, कबेत वेखा, गुरु गरण साप वेखा, शुकर शबद किन्नी वरी आया है, केड़े राग दे विच आया है, केड़ी पंक्ती दे विच आया है, नहीं लबदा, एदा मतलब मैं सिर्फ शबद नू लब रहा सी, पर मैं लबदा चाहिदा सी, के ओस शबदे जड़े वड़े अर्थ ने, उँ मेरे विर्सेच किते पहे ने, मैं लबदा ओसी, के ओस किते पहे ने, सो ऐसे तरह दे नाल, जदो आज ज़सी थे, जड़े भी बैटी हैंना, मेरे कहे जा रहे शबदान हो नहीं, तुसी सोड़ना, जड़ी गाल कीती है, उन्नो जड़ी ची टाल के, उन्नो लबणा है के सिद्ध किते पह आयते, शुकर किते पह आयते, नहीं ता यह महस, ए ता शबदने में बोलके चले जाना, तुसी सोनके चले जाना, नहीं ता गालता फिर इत्य दित्ते रह जोगी, पर जे जिन्दगी दे विच ओस सदीवी ते रोहानी अनांद दा खुलारा लेना है ओस विसमादी रंग दे विच जाना है तब फिर ता ओस सबर, सिद्क, सहज नो मैसूस करना पवेगा पर एक चीज जिड़ी है ना ओस सबस्थाच जान नहीं दे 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 उस सवाल बड़ा है मैं ओ केड़ी चीज है गुर गोबिंद सिंग मारा आज 17 एक साल दी आजू अज़े गोबिंद राय सी, अमरत संसकार नहीं सी होया लख नौर बैठे ते उनना दे सामने एक पालकी आके रुकी पालकी दे विच्चो एक फकीर उतर देने जोड़ा उतार देने ते गुरू साव दे दिदार करन चले जान देने जड़े पीर दे मुरीद ने बड़े हरान ने बड़ी अजीव गल है पी ए पीर जी ता औरंग जेव दे दरबार दे विच जान ता औरंग जेव इस्तकबाल करन दे वास्ते होंदा है स्तारा एक साल दी उमर देच नौजवान बैठा तख़त दे ते पीर जोड़ा उतार के जा रहे ने अरे सच मुछ कोई अतकत नहीं नहीं है जे ए पीर जी सच मुछ ही आरंग जेव दे दरबार दे विच जान दे होंगे न ते आरंग जेव तख़त तो उठके इस्तकबाल जरूर करता हुएगा उठके जरूर होता हुएगा कोई शाक नहीं क्योंको सी कोण तो थोड़ा पिछे चले जाएए इसलाम तर नहीं दे बनी हजरत मुछ मुछ साब उन्ना दे जवाई हजरत अली नो मस्चद देचे नमाज पढ़ देचे नमाज पढ़ देचे शहीद कर देटा जन्दा है फिर अगो उन्ना दे दो तरे जड़े हजरता संते हुसाइन एक नो जहर दे के हसनु कतल कर देटा जन्दा है हुसाइन नो उस दे दो पुत्र अली अल असगर ते अली अल अकबर दे नाल कर बला दे मैदान दे शहीद कर देटा जन्दा है उस तो इसलाम दो हिस्स्याच वड़ा जान दा शिया और सुनी जेड़ी तुसी आज लड़ाई वे एक दियो शिया ते सुनी दी करबला दे मैदान दे विचे इसलाम दे दो तरह वाँ पैदा हुन दिया ने उत्व शुरू हुन दिया जेड़े सैद ने जेड़े खास करके महमद साथ दी बेटी दे परवार दे विचे उसी उना दे चुप पहले सैद जेड़े हंदोस्ताओं दे चुप परचार का रुआस दे उन्देने ओने अजमेर श्रीफ वाले सैद मयू दिन चिश्टी अगो इना दे विच्छो इख्वाजा बख्तियार का की हजरत नजामुदीन ओलिया ते चल दी चल दी एस नजामी सिल्सले दी परंपरा जड़ा महमसादी बेटी तो शुरू है ऐ विचछ गुलामुदीन कारजण मलें दो स्यद बख्रूदीन जड़ा पालकी दो फश्चyang directional दी विच्छो कोई आम सिखश्यत नहीं है मुहमसादी बेटी दे खांदान दे विच्छों ता क perilतन जची हून मुहमसादी बेटी दे खांदान दे विच्छों कोई फकीर जेड़ा औरंग जेव दे दरबार दे विचे जाएगा औरंग जेव क्यों नहीं उठेगा पार रहे थे गुर्गोबन सिंग महाराज बाइटे ने ते पीर जी जोड़ा उतार के आ रहे ने ते स्वाल बड़ा एहम है मैं अरामब दे विचे गाल कीती सी ना के तो सी सूफी मतनू पढ़ोगे ना स्वाल रमज दे विचे बड़े हुदे ने बड़ी रमज दे चोटी जी गाल चोटा जा जवाब पर अर्थ बहुत बड़े वो केंदे ने खुदा के में मिले गुर्गोबन सिंग माराज नो पीर जी दा स्वाल खुदा के में मिले पाच्चा केंदे जे में देंते रात मुसकरा के केंदे ओदा मिल दे ही नहीं ते पाच्चा केंदे एही इस ता जवाब है कि जिते मैं है उते तूं नहीं जिते तूं है उते मैं नहीं फिर पीर जी ता अगला सौल कि इन दे फिर उग केड़ी चीज है जिड़ी ये तूं ते मैं जिते सहज जिते सबर जिते सिद्क ते जिते शुकर दी बता हुन दी है पर मातमा दे मिलाप दे विच्छों ओ थी फर केड़ी चीज है जेड़ी नहीं मिलन दे ते गुर्गोबन सेंग मारा आई फारसी दे विच एक शेयर पढ़ देने खिदमत करदम उँ खुदारा खादमो मखदूम शुद खिदमत सेवा करने खुदा परमातमा खादम नौकर मखदूम मालक खुद आपना खुद हो में मरहूम मौद कि इंदे ओस खुदा दी खिद्मत कर देयां ओदे शुकर दे सिजदे विच अपनी खुदी नू कतम कर देयो पर जेकर सेवा भी करनी है ते खुद नू भी रखना है आप पकाता मेरे बापू ने लुआया कि खिद्मत कर दम उँ खुदी रा मखदूम मरहूम शुद पी जेकर सेवा भी करनी पावना कि आँ चीज मैं चड़ाई या खुदी यह मांदे विच कि इंदे ओस सेवा दा कोई फैदा नी और टाइम पीस ते तब मेरे बापुदा ना चाही था कि इंदे दा कोई फैदा नी मखदूम मरहूम शुद कि इंदे बस इन्ना के पढ़दा है खुदी दा ते खुदी दा जे दिन तुसी खुदी नो मटा के खुदा ना जुड़गे ते खुदनो पेद कर लिया उदिन ता नो शुकर दे फलस्फ़े दी समझ आ जानी है और फलस्फ़ा पांच मिंट रहे गिने बड़ा विशाल है और अकीर दे विचे नो समझना दा जतन करिए कि खत्थों दे कि पला मनावे असी नी समझ आ सड़ा दुशमन समझ दा फिर समझ आँ असी नी समझ आ सड़ा दुशमन समझ दा मिसाल देता ओरते हैं, मैं कल पढ़ रहा सी गा, जड़े स्प्रीम कोड दे उन्नी सो अठविंजा दे विचे जड़े केस चले ना, उन्नी सो पचविंजा दे खरड़ा, ते उदा वालियम टू दे विचे के ना, एक्जिबिट लगा है, एक सो स्तारा, तो दे विचे जड़ सरदार कपूर सिंग वर्सेज यूनिन आफ इंडिया, और ओ वाला केस है, जड़ो सिखा नू दासकतू बर उन्नी सो संताली नू जराइम पेशा काउम जड़ा केया गया, तो दे विचे मैं जड़ो जराइम पेशा काउम दे बारे सारे केस नू पढ़ रहा सी ना, तो दे जड़े ना, इनना दे अंदर जमांदरू ता ओरते डिजायर फॉर वोमेन एंड लूट है, के पार इस तरी ते नजर राख देने, ते लुटन दी मान सिकता है न दी, जड़ो है ही नी, तो मैं पता की सोचया, मैं क्यो हिं दोस्तान दे लीडरो, उत तो हाड़े नो ता सा अनू मैदाने जांग चे लड़नवाले दुश्मना ने चंगा समझया, तो हाड़े लईता असी अजादी देन दे वास ते, एक सो एक्कियां चो तरेनवे से रदते, ते तुसी के इंदे ओ के डिजायर फॉर वोमेन एंड लूट पर, जिनना दे नालसी मैदाने जांग द विच लड़े हो, पता कि कि इंदे सगारा मगो सक के हस्तंद शेर बामादाने बरदा चुश एरांद लेर, कि इंदा बेशक मजबी जनून करके, काजी नूर मुहमद जांग नामेच, फारसी दी रचना, कलाथ शेर पाकिस्तान चे बैठके लेखता है, वो सिख खान देना लो समझता है पर कि इंदान देनुष लोटे राज पता कि इंदे डिजायर फॉर वोमें अड़ोटे यो पता कि इंदा के जनगर जवाँस जवाँस ताउर वाँस्त PİR बगोजण बुडिया बरो गोशागीर कि इन्दा इन ना दे सामने दिश्मन दी, बेटी आजावे, बजर्ग आजावे, हम उमर आजावे ना उदी जित लोट दे, तो ना उदे गैने वलवे ज़ते साड़ दिश्मन इस कालनों समझता है असी ना समझ सके जाओ लूक ना समझ सके जिन्ना दे वास्ते इन्या शहादा देंगी है जो तो मैं शुकर दी गाले करता है मैं अपने दी गाले कर लगा है आपा ना समझे पर सड़ा दुश्मन समझता है जो तो नादरशा ने दिली नो लुटे आ, नादरशा ये कतलिया में कीता इत्हुंदियां बहुत सारी लड़कियां नो जो दो बंदी बनाके लेके जा रहे है असी पीकॉक थ्रॉन जिसनों तक ते ताउस के आजन्दा है उता भी सारा मालस बाब लुटके ले गया ते रादे मुझे सिंगा ने काफी हौला कर देता मालस बाब भी लुटलिया ते लड़की हमी छड़ा देती है ते जो दो लहौर पहुंचदा है न ते लहौर जाके फिर लहौर दे गवर्नर जखरिया खानू पहुंचदा है कि इन्दा कौन ने जिन्ना ने लुटलिया उ कि इन्दा सिक कि इन्दा गुरू कौन है कि इन्दा मुर्षिद इनका वली पयो है इनको आप बेहयात दियो है कि इन्दा इन्दा मुर्षिद कि ऐसा रेबर होया है कि जिन्ने इन्दा खंडे बाटे दी दाथ दी आप बड़ा चिड़ा आप जिसनों के इन्दा आप बेहात जिन्दगी दा पाणी अम्रत कि इन्दा आप बेहात एमें दा इननु दे दिता कि असी इननु मारदे मारदे मर चले परे मरदे मरदे भी नहीं मरदे फिर कि इन्दा खांदे की ने कि इन्दा रुखांदे पत्ते भी खा लें दे कि इन्दा ने एंजित ने कोई ता तरीका होएगा कि इन्दा खांदे की ने शायद ये तेना दास सका पर खांदे के में ने ये दास दिना उन एदे चिता हनु पता लगेगा हत्थों दे के पला मनावे किर्त विर्त कर तरमदी हत्थों दे के पला मनावे जितो मैं अराम पचे काल की ती सी के परमातमा दियां दितियां खुशनमादातां दा शुकर करना एवी शुकराने दे एक परबाशा है परमातमा चोली जो दुख पादे वे एवी शुकराने दे एक परबाशा है तसी दुखी होई ये फिर भी सोख महसूस करिए एवी परवाशा है पर आप दुखी होईए ते दुझे नो सोख देर दे वास्ते साब को जी समर्पत कर दिये ये तो वड़ी फिर शुकर दी परवाशा के लिए ये ता बड़ी बलखण है ना फिर बहुत वक्री है जी साड़ी वाज पहुंच रही है साड़ा लंगर तियार है जिन्नों पो खलगिया कोई साड़ा दुश्मन कोई दुश्मन दा सुया आके लंगर चे परशादा शाक सकता है केंदा जी कर दुश्मन परशादा खाना आजावे रूटी खाना आजावे केंदा आजावे केंदा लंगर दे विचे केंदा सतकार कर दे ने दुश्मन नो दुश्मन समय दी नी कहिंदा जो सारा ही दुश्मन आके बैठ जावे कहिंदा तामी कोई परवा नी कहिंदा जो सारा ही लंगर शाक जावे कहिंदा तामी कोई परवा नी कहिंदा क्यों कहिंदा जो दुश्मन पर शादा शाक जावे होर भी खोशुन देने, कहीं दा फेरते सारे उठके खुलो जान देने, ते अरदास पता की कर देने, बचे तो दाना आप खले हैं, नहीं तो लंगर मस्त बते हैं, ऐ परमात्मा तेरी रहमत दे सदका दुशमन नुशिका कैसी खोशकार देता है, तेरा शुकर है, ते साड़े वास्ते लंगर मस्ताना हो गया यह सिखां दे शुकर दा पैरामीटर है सो वकत मेरा समापत एक केंटा, सो मैं कोशिश कीती सी के तहास दे सुरुतां दे विच्चों, शुकर शबद कितो अराम होया, ते असी एनु केड़े अर्थां दे समझनता चतन करना अपने तारीख ले पन्या दे अनकूल मैं आस करना है कि मैं ज़्यादा गलतीयां नहीं कितीयां होनगीयां कोई को गुर्भाणी मेरा विशार निया सो एन्यां बेंतीयां परवान फत्य दिसा इस्तिकार साहता अखना जी वाहिगुर्ची का खाल्चा वाहिगुर्ची की फत्य